भूपेंद्र सिंह हुड्डा ऊपर लिखवा के लाए थे और दूसरी दफ़ा मुख्यमंत्री बने, बड़ा अच्छा रहा। OBC एक ऐसा वर्ग है जो जिसके साथ जाएगा वो सत्ता में रहेगा।
हम्म।
मैं समझता हूँ मेरी राजनीतिक भूल थी, मुझे पीसीसी अध्यक्ष बन जाना चाहिए था, मुझे अपना इस्तीफा वापस लेना वो मेरे लिए घातक रहा।
हम्म, हम्म, हम्म।
पावर मिनिस्टर होते पावरलेस मिनिस्टर बना दिया।
आज हमारे साथ हैं congress पिछड़ा वर्ग विभाग के राष्ट्रीय chairman captain Ajay Singh Yadav. Captain Ajay Singh Yadav की गिनती congress के बड़े नेताओं में होती है। इनके पिताश्री विधायक रहे, पिताश्री से इनके बाद ये छः बार रेवाड़ी से विधायक रहे और इसके बाद पिछली बार इन्होंने लोकसभा चुनाव लड़ा था, कामयाबी नहीं मिली, फिर तैयारी कर रहे हैं लोकसभा चुनाव की। तो कैप्टन साहब, हम सबसे पहले आपका धन्यवाद करते हैं, हमको समय दिया, एनजेपी से बात करने के लिए आप तैयार हुए। आ, हमारा निवेदन ये था कि शुरुआत थोड़े से गंभीर सवाल हम बहुत बार करते रहे, हमको तो थोड़ा सा आपकी राजनीति में पदार्पण का वो समय जाना है, आपका कैसे आना हुआ? आप आर्मी में थे, एकदम कैप्टन थे, कैप्टन से रिजाइन दे करके फिर आप एकदम राजनीति में आए, उपचुनाव लड़ा, कैसे क्या हुआ था वो थोड़ा घटनाक्रम बताए, फिर बाकी बातें करेंगे।
नहीं, मेरे पिता स्वर्गीय राव अभय सिंह और मेरी जो मेरी माता जी शांति देवी थी, फादर का स्वास्थ्य ठीक नहीं होने की वजह से मैं हिसार में पोस्टेड था, तो वहाँ पर उनने मुझे खुद आए वहाँ पर आके और ये कहा कि आप अब अपनी कैप्टनशिप से जो आर्मी में मैं आप मैं जो कैप्टन जी थ्री था वहाँ, कि आप इससे इस्तीफ़ा दीजिए और आप यहाँ पर आके रेवाड़ी में आके हमारा भी हाथ बटाइए और राजनीतिक क्षेत्र में जो आ, उस वक्त जो एक वैक्यूम था उसको वैक्यूम भरने के लिए उन्होंने मुझे आग्रह किया। और मैं समझता था कि आ, मेरे लिए आ, एक ये चुनौती थी कि मैं अपना एक जो कैरियर है उसको दाव पे लगा के, लेकिन क्योंकि एक आदेश था और माता पिता से बढ़कर कोई इस दुनिया में मेरे लिए कोई नहीं है, तो उनकी बात पर अमल करते हुए मैंने इस्तीफ़ा दिया और यहाँ पर आके मैंने पहले लोकदल ज्वाइन की थी, लेकिन जो है 88 में राव वीरेंद्र सिंह जी ने जो है इनेलो ज्वाइन कर ली congress छोड़ के, और हाँ लोकदल में थे।
तब लोकदल थी शायद।
तो उस वक्त जो है मेरे मन में आया कि congress में कोई अच्छा कैंडिडेट नहीं है, और मैंने कहा कि क्यों ना मैं जो है पार्टी ज्वाइन करूं। 9 अगस्त 1988 को एक डेलीगेशन लेकर राजीव गांधी जी से, मेरे फादर भी मेरे साथ थे, मैं उनसे मिला और मैंने उनसे आग्रह किया कि मेरा ये बैकग्राउंड, मेरे फादर 3 दफ़ा एमएलए रहे हैं और हमने राव वीरेंद्र के परिवार को 2 दफ़ा शिकस्त दी है, तो मैंने कहा कि आप हमें पार्टी में जगह दीजिए। उन्होंने उसी वक्त फगुनी राम हुआ करते थे सेक्रेटरी, उनसे कहा कि इनको ज्वाइन कराओ और जो है उन्होंने मुझे इमीडिएटली congress ज्वाइन करवा लिया।
हम्म।
और आप समझ लीजिए कि आ, ये प्रभु की इच्छा थी कि रघु यादव जी ने जो है एटी
उपचुनाव लड़ने से इनकार किया,
एटी एट में उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया विधानसभा से, देवीलाल से मतभेद की वजह से, और वो चाह रहे थे कि उनको टिकट मिले एमपी की, सांसद की टिकट मिले। और राजीव गांधी जी का ये कहना था कि कर्नल राम सिंह सीनियर लीडर हैं, वो एमपी का लड़ लें और एमएलए का रघु यादव लड़ लें। तो रघु यादव जी ने इस बात को नहीं माना और उन्होंने टिकट से इनकार कर दिया। मेरे पास एक फ़ोटो थी फ़िरोज़ गांधी के साथ मेरे पिता की, जिनसे एक तरीके से घरेलू संबंध थे। वो मैंने राजीव गांधी जी को जब मैं मिला, मैं दिखाई उनको मैंने, और जो मेरा बायोडाटा था उसके साथ मैंने लगाया। चौधरी शमशेर सिंह सुरजेवाला जी उन दिनों में पीसीसी के प्रेसिडेंट थे और उन्होंने मेरा एक ही नाम भेजा और प्रभु की कृपा से टिकट मिली और हम बाई इलेक्शन में हमने राव अजीत सिंह को हराया।
तो उसके बाद तो एक के बाद एक चुनाव जीतते गए, राव परिवार से आपकी, राव बीरेंद्र परिवार से राजनीतिक दूरी बनती गई। लेकिन congress के भीतर रहकर भी जिस समय आपको वित्त मंत्री बनाया गया और कई ओहदे दिए गए, उस समय बहुत नाराजगी का दौर भी आपका चला। कई बार आपने कहा कि छोड़ दें, ऐसा खिन्न मन होता है। ऐसी क्या परिस्थितियां पैदा हुई कि लीडरशिप के साथ आपकी जो अनबन रही? और हुड्डा टू की बात कर रहा हूं
ऐसा नहीं है, देखिए चौधरी भजन लाल जी के साथ मैं मंत्री रहा इक्यानवे से लेकर छियानवे तक। तो उस वक्त जो है, जो पानी के बंटवारे की जो बात थी उसमें भेदभाव होता था। नौकरियों में भी केवल जो है हिसार के लोग उसमें ज़्यादा लगते थे। तो मेरी जो है भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी से 2005 में बातचीत हुई। दो हज़ार नहीं, ये बात है 2000 की। दो हज़ार में जब वो 2004 में चुनाव हुए लोकसभा के, वो एमपी बन गए, उनको टिकट दी रोहतक से। मैं डिप्टी लीडर था, तो मैं ऑफिशिएटिंग सीआरपी लीडर बना और फिर बाद में नोटिफिकेशन होके मुझे सीआरपी लीडर बनाया गया।
जी।
तो उस वक्त हुड्डा साहब की हमारी बातचीत ये हुई थी कि भाई जैसे चार रोटी हैं वो सब जगह कहा करते थे तो हम बांट के खाएंगे।
बांट के खाएं,
और लेकिन जो दौर मैंने देखा 2005 से लेकर और 2014 तक, वही पदोन्नति थी जो भजनलाल जी की पदोन्नति थी, उसी ढर्रे पे तीन साल तक तो तीन साल तक तो थोड़ा मामला ठीक रहा, लेकिन पैटर्न में कोई चेंज नहीं आया, वही अफसरशाही।
पैटर्न वही था,
और ये बात नहीं है कि विकास के काम नहीं हुए, विकास के खूब काम हुए। और मेरी बात उन्होंने कभी टाली भी नहीं, अगर जो मैंने कोई बात कहा तो वो किया भी।
पर वो और ज़्यादा हो और ज़्यादा हो सकते थे।
लेकिन मेरी इच्छा थी कि मेडिकल कॉलेज बने, यूनिवर्सिटी बने, और मेरे को पीडब्ल्यूडी का महकमा मिला। मैंने फर्स्ट टर्म में, क्यों रेवेन्यू मेरे से जो है, क्योंकि इंद्रजीत से थोड़ा बहुत सुलह हो गई थी, तो रेवेन्यू महकमा मेरे से लेकर मुझे कहा भी आप कोई और महकमा लो, रेवेन्यू महकमा मैं आपसे वापस लेता हूँ। और उस टाइम जी एल यादव
जी।
एसडीएम थे, तो उन, उनको मैंने, वो पक्षपात करते थे, तो मैंने उनको बोला कि भैया मैं रेवेन्यू मिनिस्टर हूँ, आपको मेरे मुताबिक चलना पड़ेगा। बाद में उनके वो ओएसडी भी रहे। आपने देखा होगा कि इससे पता लगता है कि जाहिर होता है कि किस प्रकार की कार्य प्रणाली थी अफसरों की।
हम्म
तो मेरे से ये कहा बुलाकर हुड्डा साहब ने कि भाई रेवेन्यू की, आप रेवेन्यू के अलावा जो महकमा मुझे कहना कि पब्लिक का ले लें, मैं कहने मुझे पीडब्ल्यूडी महकमा दे, दे दीजिए।
दे दो।
तो उन्होंने मुझे पीडब्ल्यूडी महकमा दे दिया और मैंने पीडब्ल्यूडी महकमे में रह के सड़कों का पूरा जाल ठीक करवाया। आपकी काफ़ी सड़कें वड़कें हमने ठीक करवाई। रेवाड़ी शहर, रेवाड़ी शहर के जो एक जो ये फर्स्ट
सेवन किलोमीटर्स तक जो पांच सड़कें बनी हो।
जो पांच सड़कें बनी, जैसे कि आपकी गढ़ी बोलनी वाली, आपकी नारनौल वाली, महेंद्रगढ़ वाली, बेरली वाली, तो इन पांचों सड़कों को हमने चौड़ीकरण कराया, फोर लेनिंग कराई और कई हमने रोड मैंने बनाई, लिंक रोड्स बनाई मैंने, और कई हमने ओवर हेड ब्रिज बनवाए दोनों, आपका नारनौल रोड ओवर रोड वाला और झज्जर रोड वाला।
जी जी जी। जी जी।
तो उसके बाद 2009 आ गया, तब तक जो है हमारे ताल्लुकात ठीक थे, लेकिन थोड़ा हल्के से।
हम हम इन कड़ियों को फिर जोड़ेंगे। बीच में एक हम वो प्रसंग जानना चाहते हैं, जब भजनलाल की बजाय भूपेंद्र हुड्डा की ताजपोशी हुई एज चीफ मिनिस्टर, तब captain ajay singh yadav की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण थी। हम उस भूमिका के बारे में जानना चाहते हैं। आपने तब एक महत्वपूर्ण रोल अदा किया, वो रोल क्या था?
देखो, एज सीएलपी लीडर आ, मेरा दायित्व ये था कि मेरिट के आधार पर टिकट बांटी जाए। चौधरी भजनलाल जी पीसीसी प्रेसिडेंट थे, मैं सीएलपी लीडर, लीडर बन गया। तो जब तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा से हमारी बातचीत हुई और मैंने उनके जो भी अच्छे कैंडिडेट थे, डांगी था, काद्यान जी थे, हमने भूपेंद्र सिंह को टिकट दिलाई, मैंने सत्येंद्र राणा उसको टिकट दी, मैंने भरत एक चौकर था उसको टिकट हमने दी मैंने, क्योंकि वो मेरे से मेरी जानकारी थी। करीबन आठ दस टिकटें मैंने दी थी और मैंने गाबा साहब की भी मैंने मदद करी जो भजनलाल जी गुट के थे। जय सिंह राणा था जो भजनलाल जी गुट का था, उसको अपोज नहीं किया।
हम्म।
धर्मपाल मलिक से मेरे पारिवारिक संबंध थे, उसको मैंने अपोज नहीं किया।
हम्म।
तो हमने, मैंने ये देखा कि जो हुड्डा साहब के जो अच्छे कैंडिडेट थे उनको बिल्कुल अपोज नहीं किया मैंने
हम्म।
और उनकी मदद करी दबा के और इंश्योर किया कि जो अच्छे कैंडिडेट हैं भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के उनको टिकट मिले और जो अच्छे व्यक्ति थे भजनलाल जी के गुट से, भजनलाल जी ये चाह रहे थे कि भाई साठ टिकट की लिस्ट मुझे बुलाया, साठ की मैं लिस्ट दे देता हूँ, तीस की तू दे दे, फॉर्मूला बनाने की कोशिश की।
हम्म। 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 हम्म।
मैंने कहा बिल्कुल नहीं, मैं मेरिट के आधार पे काम करूँगा। और मेरिट के आधार पे देखिए, ये भी धारणा गलत है कि चौधरी भजनलाल के पास एमएलए ज़्यादा थे।
हम्म। हम्म।
सिक्सटी सेवन में से मेरे ख्याल से बत्तीस एमएलए चौधरी भजनलाल जी के पास थे, बाकी एमएलए इधर थे।
हम्म।
लेकिन जो फोर्टी फाइव का जो आंकड़ा था वो पूरा नहीं हो रहा था।
हम्म।
लेकिन जो है वहाँ पर जो है अलग
तो आपके हिसाब से भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पास भजनलाल से ज्यादा विधायक थे, दो तीन जी
ज़्यादा विधायक थे, क्योंकि कुछ लोग जैसे महेंद्र प्रताप जी आगे, महेंद्रा जी आगे थे, अपने चौधरी सुरेंद्र सिंह ने समर्थन दे दिया, चौधरी वीरेंद्र सिंह ने समर्थन दे दिया, शैलजा जी का समर्थन था।
जी जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ऊपर से मेरे भी जो आठ दस एम एल ए थे वो भी हमने जो है उनके साथ लगाए। तो जो है हालात ऐसे बन गए कि उनको सीआरपी लीडर चुन लिया।
जी जी।
उसके बाद उनके
एक एक बीच में बात, बीच में बात एक, उस दौर में क्या ऐसा वक्त आया था कि SONIA GANDHI कैप्टन अजय सिंह को चीफ मिनिस्टर बनाने के बारे में सोच रही थी?
नहीं, ये 2005 की बात तो नहीं है, वो 2009 के नौ की बात है, 2009 की बात है, वो मैं बाद में बताऊंगा।
जो हाँ, सॉरी सॉरी, हाँ, 2009 के। हम्म जी।
तो ये हुआ कि आ, करीबन 11 एमएलए जिस दिन उन्होंने ओथ ली उसी दिन ही मेरी कोठी पे जो 21 सेक्टर में सत्रह से उनतीस ग्यारह एमएलए चौधरी भजनलाल जी के, जिसमें जय सिंह राणा गाबा थे, फूलचंद मुलाना को टिकट मैंने जो है अड़ के लिए टिकट दी मैंने, सत्येंद्र राणा को अड़ के टिकट दी मैंने।
हम्म।
फूलचंद राणा तीन चुनाव हार चुके थे, ये हरमोहन जिस सिंह चट्ठा जो है, ये खुद रेवाड़ी मेरे पास आया।
हम्म हम्म
मैं मैं बताना नहीं चाहता कि भी किस तरीके से उन्होंने मेरे से रिक्वेस्ट की, क्योंकि ये अच्छा भी नहीं लगता वो बात कहते हुए। इनकी मदद की मैंने, इनको टिकट मिली और उसको हुड्डा साहब भी मदद कर रहे थे तो मैंने मदद कर दी। तो कहने का तात्पर्य ये है कि और वो कई दफ़ा चुनाव आ रहे थे, चट्ठा साहब भी, फूलचंद मुंडा भी कई दफ़ा चुनाव आ रहे थे।
हम्म हम्म
तो जो मैंने आ, मेरी आ, जो आ, पहली चाय भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी की मेरे घर पे चाय हुई शाम को, और 11 एमएलए हमने उनसे, जो सुमिता सिंह भी थी उसमें, आ, वो उनसे मिलवाया मैंने, है जो कृष्णा गहलोत थी।
हम्म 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 वो मिलवा दिए। तो हुड्डा साहब ने पहली पारी में वो जो आपने उदारता दिखाई थी या उनका संख्या बल पूरा करने में जो मेहनत की थी, तो हुड्डा साहब ने उसका इनाम दिया आपको, पोर्टफोलियो महत्वपूर्ण दिया आपको।
नहीं नहीं, पोर्टफोलियो देखिए, पहले तो मुझे सिर्फ इरिगेशन दिया।
जी जी।
मैं बालाजी गया हुआ था तो मुझे पता लगा कि मुझे सिर्फ इरिगेशन महकमा दिया है, तो मैंने अपनी जो है नाराज़गी दिखाई कि हमने आप कितनी इरिगेशन महकमा सिर्फ, और साथ में जो है शायद एक महकमा और था कोई, मुझे याद नहीं कौन सा छोटा सा महकमा था कोई।
हम्म
तो मैंने उनसे कहा ये क्या हो रहा है, तब उन्होंने मुझे कहा कि SONIA GANDHI जी से बात करनी पड़ेगी।
हम्म
तो SONIA GANDHI जी से बात कर कर मुझे रेवेन्यू महकमा फिर दिया। तो ऐसा था कि जो मैं चाहता था, एसएस बोर्ड में मेंबर में नहीं बनाया मेरा कोई, एचपीएससी में कोई मेंबर नहीं बनाया, जो कोई कॉरपोरेशन में, हाँ ये ज़रूर था कि जैसे इम्प्रूवमेंट ये आपके मार्ग कमेटी के अंदर मेरे को तवज्जो दी उन्होंने, लेकिन जो
हम्म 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 राज्य स्तर की बजाय जिला स्तर पर तवज्जो दी।
जिला स्तर पे तवज्जो दी और जो जितना मैंने देखो
हम्म हम्म
कुलदीप बिश्नोई आज भी जिंदा है, उन्होंने मेरे को ताज होटल में बुलाया और मुझे कहा कि भाई आप चाहते क्या हो? मैं कहा मैं केवल एक चाहता हूँ चेंज, आप कई साल रह लिए और मैं जो है आपके जो अच्छे उम्मीदवार होंगे उनको अपोज नहीं करूँगा मैं।
हम्म हम्म
और हालात ये हुए कि मेरे ना अपोज करने की वजह से भजनलाल जी के साथ करीबन बत्तीस तैंतीस एम एल ए उन्होंने अलग लेके बैठ गए।
हम्म हम्म
लेकिन जो है आप जानते हैं जब ये विप जब जारी होता है
हम्म जी जी हाँ, वो करना पड़ता है, नहीं तो सदस्यता चली जाती जो।
तो 2005 से लेकर और 2008 तक ठीक चलता रहा।
जी। हम्म
फिर दोबारा से पींगे बढ़ी, हुड्डा साहब और इंद्र जी बैलेंसिंग फैक्टर करते रहे, कभी किसी अफसर का तबादला करते, मेरे डीसी था मेरा महेंद्र कुमार, उसको बदल दिया उनके कहने से।
हम्म जी जी।
तो इस प्रकार से जो है थोड़े बहुत मनमुटाव मनमुटाव शुरू हो गए थे।
डिफरेंसेस आते रहे।
और 2009 का जब चुनाव हुआ तो एक दलित समाज के व्यक्ति ने मेरी माताजी पे और उनके साथ जो है, हालांकि झगड़ा तो हुआ था मेरे भाई के साथ, लेकिन मेरे माताजी का भी नाम जो है वो एसपी ने, जो एसपी उस टाइम था और मुख्यमंत्री चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा थे, उन पर जो है S C S T act लग गया।
हम्म। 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 अच्छा, अच्छा।
तो मैं मैं सोच रहा था कि मेरे से बात करेंगे, लेकिन मेरे से बात नहीं करी उन्होंने। तो मैं नाराज नाराज़गी जाहिर की मैंने। और जब 2009 में मैं चुना गया तो मैं यहाँ से छठी दफ़ा चुना था और मैं और एम्बिशियस तो कभी रहा ही नहीं मैं, और ना ही मुझे आ, मैंने इस बारे में सोचा था कि भी मैंने मुख्यमंत्री बनना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हरि प्रसाद जी जो हमारे बी के हरि प्रसाद जी जो हमारे बैकवर्ड क्लास से आते हैं और एक मोहसिना किदवई और पृथ्वीराज चौहान, तो हरि प्रसाद जी ने
शायद तमिलनाडु में मिलना भी हुआ था आपके साथ मेरा उनसे।
नहीं हाँ मिलाना हुआ।
हाँ हाँ जी जी।
तो वो ये प्रेस कर रहे थे कि भी ये छः दफ़ा एक व्यक्ति लगातार बन रहा है, आप चेंज कीजिए, क्योंकि पूर्ण बहुमत आया नहीं था।
हम्म हम्म।
तो उनके पास मेरा नंबर नहीं था। मैं यहाँ से सीधा जो है, मैं मुझे पता लगा कि वहाँ मोहसिना किदवई के घर पे मीटिंग चल रही, मैं वहाँ चला गया। तो उन्होंने उधर से भी बात हो गई थी, गाड़ी झंडी मिल गई थी कि भी अगर कैप्टन अजय सिंह हाँ बोलता है तो उसको बना दीजिए।
हम्म। हम्म।
तो जब मैं अंदर एंटर कर रहा था तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा बाहर आ रहे थे, तो काफ़ी मायूस नजर आ रहे थे और करीबन चार पाँच दिन हो गए थे, डिसाइड नहीं कर रहे थे।
हम्म।
उधर जो है, क्योंकि बहुमत जो है वो हमारे पास भी नहीं था, तो डर ये था कि भी पांच जो इंडिपेंडेंट हैं वो, क्योंकि ये मुख्यमंत्री थे, इन्होंने वो काबू कर लिए, पांच दो अजका के थे।
हम्म। हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ। हम्म हम्म।
तो मुझे लगा कि भाई जो है इनके पास इंडिपेंडेंट है और अजका के एमएलए हैं, तो मैंने वैसे ही संख्या बल के तौर पे मैं जब वहाँ गया, मैं कभी किस बात का डिले कर रहे हो, इनके पास संख्या है तो इनको बना दो।
संख्या बल, हम्म। हम्म हम्म।
तो वो सब एकदम खड़े हो गए और बाहर चलने लगे। तो हरि प्रसाद जी ने मेरे कंधे पे हाथ लगाया, कहने लगा भाई तुम तो बड़ी अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मार दी, क्या हो गया? कभी आपका नाम था, मैं कहा आप मुझे टेलीफोन कर देते तो मैं एक ही शब्द बोलता ही नहीं।
<laughs> फिर तो
तो क्या था मेरे भाग में नहीं था। देखो आदमी को ये भी देखना चाहिए, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ऊपर लिखवा के लाए थे और दूसरी दफ़ा मुख्यमंत्री बने, बड़ा अच्छा रहा।
हम्म हम्म।
मुझे फाइनेंस का महकमा दे दिया, लेकिन साथ में एक्साइज टैक्सेशन नहीं दिया, तो अधूरा है काम।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
जब आप फाइनेंस मिनिस्टर के पास जब तक एक्साइज टैक्सेशन नहीं होगी, वो किस प्रकार से संसाधन जुटा सकता है।
जी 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 जी।
एक्साइज टैक्सेशन एक मुख्य महकमा है, उन्होंने अपने पास रख लिया, मुझे फाइनेंस दे दिया और एक महकमा दे दिया, इरिगेशन तो था ही पहले भी, दोबारा दे दिया मेरे को, एक महकमा और दिया कोई, अब मुझे याद नहीं है।
जी। हम्म हम्म।
तो उसके बाद जो है एज फाइनेंस मिनिस्टर मैं जो है कई बार जो है कुछ फाइलों को आ, मैं जब रोक लेता था कि भाई फाइलें जो हैं, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ जो फंड्स हैं वो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
यहाँ रेवाड़ी में यूनिवर्सिटी बननी चाहिए, मेडिकल कॉलेज बनना चाहिए। तो मुझे कहने लगे कि हर ज़िले में यूनिवर्सिटी बनेगी। मैंने कहा आपके ज़िले में तीन यूनिवर्सिटी, हम विदेश गए थे उनके साथ यूएसए में, तो मेरे ख्याल से न्यूयॉर्क में या किस जगह हमारी बहस होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने कहा कि भाई आप तो तीन यूनिवर्सिटी रखना चाहते हैं, हमारे यहाँ एक यूनिवर्सिटी नहीं बनेगी।
हम्म।
तो उस वक्त जो है काफ़ी विधायक और इवन उनकी वाइफ भी बैठी हुई थी, तो उनकी वाइफ ने कहा कि भाई तुम लोग दोनों ऐसे मत लड़ो।
हम्म।
तो उसके बाद गई बात होगी।
हम्म।
तो उसके बाद जो है फिर जो है हालात ये हो गए कि पूरा जो अमला था
हम्म।
अफसरों का वो मेरे खिलाफ हो गया। मैंने एक सिरसा चला गया, मैं वहाँ पर मैंने एक बयान दे दिया कि भाई जो है गुजरात के अंदर जो एग्रीकल्चर ग्रोथ है नौ परसेंट है,
उसी बयान से वित्त मंत्री की कुर्सी ली गई।
और दो और दो परसेंट जो है haryana के अंदर है।
हम्म।
तो मैं वहाँ जाकर आ, पता करूँगा भी ऐसा क्या कारण है। असल में क्या था कि जो नर्मदा डैम का पानी वहाँ आ गया था
हम्म।
और उसकी वजह से वहाँ
हम्म।
बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से उछाल हुआ है कृषि में।
हम्म।
तो सबसे पहले खबर लगाई अगले दिन, और वो लगवाई हुई इन्होंने, मुख्यमंत्री ने लगवाई कि एफएम प्रेजेस मोदी।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद सब अखबारों में वो इस तरह छाप दिया जैसे पता नहीं मैं BJP ज्वाइन कर रहा हूँ। मोदी उस टाइम,
माहौल अलग तरह का बना दिया गया।
मोदी जो है उस टाइम मुख्यमंत्री थे गुजरात के, और गुजरात में अहमद पटेल आते थे वहाँ से, अहमद पटेल जी आते थे वहाँ से, तो उनको भी इन्होंने, इनके दोस्त थे, मित्र थे, हालांकि मेरे भी मित्र थे, ये नहीं है कि मैं कहूँ कि भी मेरे तो उनसे फैमिली टर्म्स थे, लेकिन उनकी जो है ज़्यादा घनिष्ठता वो जो थी, तो आई बात गई।
हम्म। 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 हम्म।
और उसके बाद जो है SONIA GANDHI जी मेरे से तो काफ़ी नाराज़ होगी इस बात से, और मुझे बुला के काफ़ी उन्होंने कहा भी भी आपने इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए थी, ये नहीं करनी चाहिए थी।
हम्म।
तो उसके बाद जो है तीन चार महीने शांत रहा मामला।
हम्म।
एक दिन अचानक मैं सुनता हूँ उस पर टीवी पे कि भी मेरे से महकमे छीन लिए गए।
तो मैंने जाकर टाइम मांगा सोनिया जी से, और मुझे शायद हफ्ते बाद टाइम दिया उन्होंने, और ये कहा कि भाई जो है, मैंने कहा जी मुझे तो रहना रहना नहीं चाहता मैं तो मंत्री, क्या करना मंत्री रह के, नहीं नहीं आपका जो है ध्यान रखेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मुझे अहमद पटेल जी ने ये वायदा किया, आज दुनिया में नहीं है, मैंने पहले भी एक बात कही थी कि तीन महीने में आपका फाइनेंस का महकमा वापस दे देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुझे बिजली का महकमा दे दिया और एक दे दिया एनवायरनमेंट।
हम्म। हम्म।
एनवायरनमेंट में भी चेयरमैन की सब चलती है, बिजली बोर्ड में भी जो है चेयरमैन की चलती है।
हम्म।
तो मैं एक पावर मिनिस्टर होते पावरलेस मिनिस्टर बना दिया, और जितने भी अधिकारी थे उनको हदायत दी इनके जो है, और सीआईडी का अमला पूरा सारा दिन आगे पीछे किसी कमरे में कोई चिट रह जाए तो उसको उठा लेना, भैया मुझे मुझे दिखाते, देखो आपकी एक चिट थी, खुद भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने मुझे दिखाई, ये देखो चिट आपकी, आप छोड़ के गए थे, इसमें मेरे खिलाफ कुछ लिखा हुआ है।
हाँ हाँ, मतलब इस पावरलेस मिनिस्टर बना दिया। हाँ। हम्म।
मैंने कहा जी आप ऐसा क्यों करते हैं, ये लोकतंत्र है।
हम्म।
उसके बाद जो है जब
मतलब आपकी सीआईडी पूरी करवाते थे हुड्डा जी।
डेढ़ साल जब रह गया तो एक महकम एक लिस्ट निकली एसएस बोर्ड की,
हम्म। हम्म।
उसमें केवल एक आदमी मेरा
हम्म।
लिया गया, वो भी जनरल का, पीसीबी का एक नहीं लिया गया, जबकि हमारे यहाँ ज़्यादा यादव हैं और शेड्यूल्ड कास्ट हैं, बैकवर्ड क्लास के लोग हैं, उनको तवज्जो नहीं दी गई।
हम्म। हम्म।
मैंने अपना सुबह उनसे कोई ग्यारह बजे मिलने गया मैं उनसे, और मैंने कहा ये मेरा इस्तीफ़ा
हम्म।
आप ले लीजिए, मैंने आपका साथ काम नहीं कर सकता, मैं जो है अपने आप को आ, मेरी जो है अपने आप को घुटन महसूस हो रही है, मैं आपके साथ काम नहीं कर सकता। उन्होंने कहा नहीं नहीं यार क्या नाम है, अच्छा ठीक है। तो मैं उठ के चलने लगा तो उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया, कहाँ जा रहे हो?
हम्म।
मैंने कहा दे तो दिया इस्तीफ़ा। बोला नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है भाई, इस्तीफ़ा कैसे देगा ऐसे।
हम्म।
तो वो चले गए अंदर, मैं बाथरूम करने चले गए, मैं निकल गया बाहर। मैं जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी वहाँ जाके, मैं कहा मैं तो मैं कम से कम मैंने गाड़ी वाड़ी सब बंगला सब छोड़ दिया।
हम्म।
तो मेरे को ये ऑफर दिया गया कि आप पीसीसी के चीफ बन जाओ,
हम्म।
बी के हरिप्रसाद द्वारा।
हम्म।
मैंने कहा अभी जब राज है तो पीसीसी प्रेसिडेंट को कौन पूछता है?
हम्म। हम्म।
है? सत्ता में रहो तो फिर मिनिस्टर रहना चाहिए, वरना मिनिस्ट्री क्या छोड़ छोड़नी है।
हम्म।
तो ये था कि जब मैंने कई दिन तक ये मामला चलता रहा तो फिर मुझे मनाया गया और ये कहा गया कि भाई वो तो चाहता ही यही है कि आप इस्तीफ़ा दे दो।
हम्म। हम्म।
तो दोबारा से वो मतलब आप काम पर पहुंच लिए।
और अहमद पटेल जी ने भी, अहमद पटेल जी ने कहा, ये कहा, वो कहा, काफ़ी। फिर मैं दोबारा काम पर चला गया।
हम्म।
फिर मुझे पीसीसी का ऑफर मिला, तो मैंने कहा अभी तो मिनिस्टर हैं हम, जब कभी जब विपक्ष में होंगे जब, जब बढ़ा देना पीसीसी का अध्यक्ष।
हम्म। हम्म, हम्म। बना देना, हम्म, हम्म,
तो वो एक, लेकिन वो मैं समझता हूँ मेरी राजनीतिक भूल थी, मुझे पीसीसी अध्यक्ष बन जाना चाहिए था और मुझे अपना इस्तीफा वापस लेना वो मेरे लिए घातक रहा, क्योंकि लोग बागों ने कहा कि भी ये तो ड्रामा, you you
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, यू टर्न वाली बातें कहने लगे, ये पलटने वाले हो गए कैप्टन साहब जो है, ये ऐसी बातें हो गई।
you U turn यू टर्न कर दिया।
हम्म।
तो वो राजनीतिक एक झटका था मेरे को।
हम्म, हम्म।
और 2014 का चुनाव हार गया।
अभी ठीक चल रहा है सब, अभी ठीक चल रहा।
नहीं, मैं देखिए बात सुनिए, मुझे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया SONIA GANDHI ने बनाया, OBC का।
हम्म, हम्म, हम्म। जी जी।
कल शैलजा जी के प्रोग्राम में को मैंने चीफ गेस्ट बनाया था, जींद में मैंने bhupinder singh hooda जी को बनाया चीफ गेस्ट।
जी जी। हम्म।
तो मेरा जो है, मैं किसी गुट से अपने आप को ताल्लुक़ रखना नहीं चाहता।
हम्म। ओनली congressman.
मैं, मेरे को अगर मैं एहसान मानता हूँ राजनीतिक, देखो डिप्टी लीडर मुझे SONIA GANDHI जी ने बनाया, मिनिस्टर मुझे SONIA GANDHI ने बनाया,
हम्म, हम्म।
सीएलपी लीडर उन्होंने मुझे बनाया, और जो है आज OBC का राष्ट्रीय चेयरमैन मुझे बनाया।
OBC का राष्ट्रीय चेयरमैन हम जी जी।
तो मैं देखो, मेरे को 2014 में रामविलास शर्मा जी के ने आज जिंदा उनसे पूछ लेना, उनका ऑफर आया कि आप रेवाड़ी से चुनाव लड़ो, आप छोड़ दो और हम आपको टिकट देंगे।
हम्म।
मैंने उनको मना कर दिया। मैंने कहा मैं जब तक SONIA GANDHI जी जिंदा है और जब तक वो हैं, मैं उनके एहसान के नीचे दबा हुआ हूँ। और उनके जो राजीव, राजीव गांधी मुझे राजनीति में लेके आए, मुझे टिकट दी उन्होंने और मुझे एक, एक ओपनिंग दी मेरे जैसे नौजवान को।
इसलिए मैं नहीं छोड़ सकता।
मैं मतलब कि इस परिवार को छोड़ सकता,
भाजपा का प्रस्ताव ठुकरा दिया।
मैंने भाजपा का प्रस्ताव छुड़ा दिया। मैं कहा मैं इस परिवार को और SONIA GANDHI को खास तौर पे, जिससे मेरा, जिनका, और मैं आपको बताऊं, मैं अभी पीछे हमारा उदयपुर संकल्प शिविर था।
हम्म। मैं, मैं पहले बीच में इस विषय में हमारा जो मूल जो आपसे सवाल था वो रह जाएगा। इस विषय में हम समापन की ओर बढ़ रहे हैं। जो OBC के राष्ट्रीय चेयरमैन के रूप में अब तो आपने चिन्हित कर लिया होगा, आप क्या देखते हैं कि OBC के साथ इस सरकार में, मोदी सरकार में क्या अन्याय हो रहा है और, और आपके पास क्या रोड मैप है कि हम ऐसा बढ़िया करना चाहते हैं, हमको तो वो बताइए आप।
देखिए अभी जो प्लेनरी सेशन हुआ हमारा,
जी।
एटी फिफ्थ प्लेनरी सेशन जो रायपुर में हुआ, वहाँ पर ये फैसला एक सोशल जस्टिस कमेटी थी जिसमें मैं मेंबर था, राजू जी हमारे कन्वीनर थे जो, और उसमें जो है हमने कई बातें उसमें डाली प्लेनरी सेशन में।
जी जी, मैंने आपका स्पीच सुना था जो है वो तो, हाँ जी। हम्म हम्म
उसमें सबसे बड़ा मुद्दा था कास्ट सेंसस का। और राहुल गांधी ने जो भारत जोड़ो यात्रा करी तो उनको OBC की अहमियत का पता लगा कि OBC एक ऐसा वर्ग है जो जिसके साथ जाएगा वो सत्ता में रहेगा।
हम्म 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 हम्म
तो आज देखो, मेरे प्रयास लगा लीजिए, राजू जी के प्रयास लगा लीजिए, मुकुल वासनिक जी हैं और भी हमारे OBC के जो नेता हैं, और जो मूलभूत जो रा-, राहुल गांधी जी को रास्ते में मिलते रहे, जो फीडबैक मिला उनको, उनको ये लगा कि OBC कोई छोटी मोटी कोई चीज़ नहीं है, अहमियत देनी चाहिए।
जी जी, हम्म
तो इस प्लेनरी सेशन में हमने उसमें जो हमने जो ड्राफ्ट दिया था उसमें हमने कास्ट सेंसस के बारे में बात करी।
हम्म हम्म।
तो प्लेनरी सेशन में ये कहा गया कि अगर 2024 में congress सरकार बनती है,
तो मैं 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 ये जानना चाहूँगा, कभी राहुल गांधी जी से इस बारे में बात हुई या खड़गे जी से बात हुई हो या सोनिया जी से बात हुई हो, जातिगत जनगणना के मुद्दे पर क्या आपके सीनियर लीडर्स सहमत हैं?
नहीं सुन तो लीजिए, मैं बताऊँ तो बता रहा हूँ, पहले सहमति नहीं थी, स्टैंड नहीं था, लेकिन जब हमारे OBC डिपार्टमेंट की तरफ से हमने रेजोल्यूशन पास करके भेजे, राहुल जी से भी एक बार बात हुई मेरी, सोनिया जी से तो कई दफ़ा बात हुई मेरी, और खड़गे जी से तो मिलने के बाद भी बात हुई हमारी, और हम चारों हमारे S C S T OBC के सारे हम लोग मिले थे।
जी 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 हम्म जी जी।
तो जो सबसे बड़ा जो congress ने स्टैंड क्लियर कर दिया अपना कि हम कास्ट सेंसस को लेके आएंगे और 2011 का जो कास्ट सोशल इकोनॉमिक सेंसस हुआ था उसको उजागर करेंगे, OBC का अलग डिपार्टमेंट बनाएंगे।
हम्म हम्म जी जी हम्म
महिलाओं के ऊपर जो 33% आरक्षण था उस पर congress स्टैंड क्लियर नहीं था।
हम्म हम्म हम्म
मुलायम सिंह, लालू प्रसाद यादव और कई जो पिछड़ा वर्ग के लोग थे वो कह रहे थे इसमें OBC और एसटी OBC माइनॉरिटी को भी जगह दो।
हम्म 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 हम्म।
इस प्लेनरी सेशन में congress ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया कि 33% जो आरक्षण महिलाओं को दिया जाएगा उसमें एसटी, OBC, माइनॉरिटी और OBC के लोगों को उनके पॉपुलेशन के अनुपात में जगह दी जाएगी। तो this is a turning point, this is turning point.
तो को ji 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 जी जी
और फिर उन्होंने जो है यहाँ तक जो है उन्होंने कर दिया कि जो सीडब्ल्यूसी, एआईसीसी, पीसीसी के जो डेलीगेट होंगे और जो पोस्टें होंगी उसमें 50%
हम्म जी जी उनमें OBC को प्रतिनिधित्व, जी जी
only for ST, OBC, minority, 50% जो हमारे चार जो हमारे विंग हैं।
fifty percent जो हम्म
तो हम ये भी चाह रहे थे कि हमें फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन बनाए, उसमें हम कामयाब नहीं हो पाए। नहीं, मेरा ये मानना है आज भी कि जब तक OBC को और एससी को फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा नहीं मिलेगा जो भी पार्टी आज मुलायम सिंह अगर सत्ता में आए तो OBC की वजह से आए, लालू प्रसाद आए तो OBC की वजह से आए, राजस्थान में अगर
हम्म मैं मैं बीच में ये जानना चाहूँगा कि मंडल आयोग की जो सिफारिशें थी OBC को लेकर के, उन सिफारिशों के आधार पर लालू ने, मुलायम ने सबकी राजनीति टिकी रही। Congress अब जो मौजूदा सरकार में आरक्षण मिला हुआ है, क्या मंडल आयोग की सिफारिशों के अनुसार मिला हुआ है या वो पूरा नहीं मिला है? आप कुछ और देना चाह रहे हो?
नहीं, मैं पहले बात पूरी कर लूँ।
जी।
बघेल जी हैं, सत्ता में हैं हम OBC की वजह से, राजस्थान में सत्ता OBC की वजह से।
हम्म। जी। जी। जी।
तो जो आपने अभी बात रखी, ए, क्या बात रखी थी आपने?
हम्म। मंडल आयोग पे मैं बात।
मंडल आयोग।
हम्म।
मंडल आयोग, आयोग के ऊपर भी मैं आपको बताना चाहूँगा, वीपी सिंह ने मात्र घोषणा की थी
जी। हम्म।
और उसकी सरकार गिराने वाले कौन थे? ये BJP के भाई, उनकी सरकार गिराई नीचे, क्योंकि वो ट्रक जलाए गए, बसें जलाई गई, haryana में भी वैसा हुआ था।
जी जी।
तो कुछ चंद लोग जो अपर कास्ट के लोग थे उन्होंने सरकार गिरा दी। और 91 में जब सरकार बनी नरसिम्हा राव जी की, तो 92 में मंडल कमीशन जो आयोग की सिफारिश है सत्ताईस पर आरक्षण वो दिया Congress ने।
हम्म। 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 Congress ने दिया जो।
और 2006 के अंदर अर्जुन सिंह ने हायर एजुकेशन में आरक्षण दिया।
हम्म।
तो देखिए, राहुल गांधी जी की जो भारत जोड़ो यात्रा थी जिससे उनका ग्राफ ऊपर गया है, और हम ये चाह रहे हैं, मेरा अपना और Congress का भी ये है कि OBC को जो है आज जो है, मैंने ये कह दिया कि जो भी OBC का कार्यकर्ता है, जिस पन्ने पे उसकी वोट है उसका वो पन्ना प्रमुख बनेगा। ये फॉर्मूला दे दिया मैंने। वो
अच्छा, तो आप रूट लेवल पे भाजपा की तर्ज पर चल रहे हो?
भाजपा की तरफ पे नहीं, मैंने कहा पन्ना प्रमुख, अगर जिस पेज पे captain ajay singh का नाम होगा वोटर, मैं उसका पन्ना प्रमुख हूंगा, चाहे मैं कितना बड़ा आदमी हूं।
जी जी जी। हम्म, हम्म, वो प्रमुख रहेगा। हम्म,
ये हमने मूल मंत्र हमने OBC वालों को दे दिया, ठीक है।
हम्म।
फिर दूसरी बात ये कि जो आपका OBC के अंदर जो, अ, डिपार्टमेंट की बात होगी, और इसके अलावा जो है हायर एजुकेशन में,
जी जी।
हायर एजुकेशन में हम लोग उनको तवज्जो देंगे और रिजर्वेशन देंगे। जो 2020 के अंदर 4 मार्च 2020 के अंदर जो सुप्रीम कोर्ट ने जो कौन सी, अ, उसको रद्द कर दिया था आरक्षण हमारा,
आप इनकम लिमिट पर भी बोलिए ना, आप वो भी बताइए ना।
क्रीमी लेयर, क्रीमी लेयर को भी हमारी पार्टी का स्टैंड ये है कि हम 12 लाख पर लेके आएंगे।
जी। हम्म। हम्म।
हालांकि मंडल कमीशन में क्रीमी लेयर का कहीं कोई लिमिट नहीं है, अभी इस पे मंथन जारी है, लेकिन हम चाह रहे हैं कम से कम 20 लाख होना चाहिए।
जी जी। जी जी। वो राहुल जी ने कहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस में पीछे जब भारत जोड़ो यात्रा चल रही थी कि हम इस पर विचार कर रहे हैं, तो कब तक फाइंड आउट हो जाएगा मैटर?
अभी इस पे हमने लिमिट पे फैसला जो प्लेनरी सेशन में नहीं हो पाया, अब इसके ऊपर हम बातचीत करना चाह रहे हैं कि कम से कम बीस लाख लिमिट होनी चाहिए ताकि एक चपड़ासी का क्लर्क का बच्चा और ये जो एक्सक्लूड होनी चाहिए, सेंटर में एक्सक्लूडेड है, haryana में इंक्लूड कर दी इन्होंने।
हम्म। जी जी। और एग्रीकल्चर इनकम और सर्विस इनकम एक्सक्लूड जी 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 जी। हम्म, चलिए अब एक लास्ट सवाल हम ये कर रहे हैं कि हाथ से हाथ जोड़ो अभियान चला अभी, तो शैलजा जी, हुड्डा जी, कैप्टन साहब आपके हाथ से हाथ जुड़ गए?
देखिए, पहले तो मैं आपको बात बताऊंगा कि जो राहुल गांधी जी का ग्राफ ऊपर गया और जिस तरीके से उनकी सदस्यता खत्म करी गई और जो अडानी अंबानी, अडानी के साथ जो रिश्ते की बात की कि उनका रिश्ता क्या है, जिस देश में जाते हैं वहाँ पर अडानी क्यों जाता है, जिस आ, मुल्क में आप जाते हो वहाँ पर उसको कंट्रैक्ट क्यों मिलता है, और कौन-कौन से ऐसे ऐसे मुल्क हैं जहाँ पर आपके जाने के बाद उनको कंट्रैक्ट मिला, और कितनी बार आप जहाज़ में साथ गए, और कितनी जगह आपकी आपकी जो सिफारिश आपने श्रीलंका के प्रेसिडेंट ने खुद कहा कि मेरे पास सिफारिश आई है, ऑस्ट्रेलिया वाले वहाँ पर इन्होंने सिफारिश की, तो जो प्रश्न उठाया कि बीस हज़ार का जो जो काला धन था वो कहाँ से आया, जब उसका जवाब नहीं मिला तो एक्सपंज कर दिया सब कुछ उसमें से।
जी। तो अडानी के सवाल की वजह से सदस्यता गई है। हम्म जी। हम्म
विदेश गए, उन्होंने कहा कि लोकतंत्र खतरे में है, उन्होंने कहा संविधान संस्थाएं, संवैधानिक संस्थाएं जो हैं वो पग्गू हो रखी हैं। सीजीआई, सीजीआई को अगर कोई आदमी ये कह दे, रिजिजू जी ये कह दें कि जो डिसीजन वर्डिक्ट दिया है सीजीआई ने कि इलेक्शन कमीशन का चुनाव करेगा सीजीआई, पीएम और विपक्ष का नेता, उसमें प्रश्न चिन्ह उठाया लगाया, क्या इससे बुरी बात ज्यादा हो सकती है क्या?
हम्म हाँ, विपक्ष का नेता जोड़ दिया। हम्म हम्म हम्म
और फिर देखिए इलेक्शन कमीशन को पग्गू बना रखा है, ईडी सीबीआई को, इनकम टैक्स को, यहां तक कि जो है जितनी भी लालू जी की बेटियां सबको जो है ईडी का नोटिस, आपके जो है अखिलेश जी को, आपको इसको जो बीआरएस का जो अध्यक्ष है उसकी बेटी कविता को, है SONIA GANDHI, राहुल गांधी जी को ईडी ने जो है बुलाया है।
हम्म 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 हम्म
आप मुझे बताएं कि आ, कितने लोग हैं, नारायण राणे हैं, मुकुल रॉय था, कुलदीप बिश्नोई थे, जिनके ऊपर कितने सारे केसेस थे ईडी के और उसके इनकम टैक्स के।
तो कुल, कुल, कुलदीप बिश्नोई तो अब हो गए भाजपाई।
नहा लिए? अरे भैया वो तो गंगा नहा ली है ना।
जी, जी।
जो BJP में जाएगा उसको, और उसके बारे में देखो जो अडानी और अंबानी, अडानी से जो रिश्ते थे उसके बारे में छह मेंबर कमेटी तो सीजीआई ने बनाई दी है, उसकी इंक्वायरी कर ही रही है।
हम्म हम्म
तो मेरा कहने का मकसद ये है कि हाथ से हाथ जोड़ो का प्रोग्राम ये था कि जो राहुल गांधी जी ने जो ग्राफ ऊपर किया है उसको बूथ लेवल तक हम लेके जाएं।
जी जी।
तो हाथ से हाथ जोड़ो का मकसद ये नहीं है कि केवल मेरे शैलजा मिलने से और हुड्डा के मिलने से congress मजबूत हो जाएगी, मजबूत हो जाएगी।
नहीं, वो तो वो तो ठीक है, वो वो तो ठीक है। मैं मैं प्रादेशिक मैं मैं haryana के लीडर्स की बात जानना चाह रहा हूँ जो।
नहीं नहीं, हम तीनों के होने से हमारे चा, हमारे चारों के साथ मिलने से congress मजबूत नहीं है। और जब तक ग्रास रूट लेवल पर पन्ना प्रमुख, ब्लॉक अध्यक्ष, जिला अध्यक्ष, जब तक ये
जी जी। आप डिले करते जा रहे हो कई सालों से, आपकी इकाई नहीं है जो।
हमारी हमारी OBC का पूरे देश के अंदर
हम्म हम्म
मेन congress से बढ़िया संगठन हमारा है, मैं दावे से कह सकता हूँ आप, खड़ा कर दिया हमने पूरा।
OBC का खड़ा कर दिया आपने। ठीक है कैप्टन साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।